खुद को बिहार का मुख्यमंत्री उम्मीदवार बताने वाली पुष्पम प्रिया के पिताजी अभी हमारे साथ हैं और जानते हैं क्या रणनीति है इनकी इस बार बिहार इलेक्शन में। सर, सबसे पहले आज तक का स्वागत है।
हाँ, आप बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या होगा अब जबकि पुष्पम प्रिया ने अपना उम्मीदवारी घोषित कर दिया बतौर सीएम, क्या करेंगे आप लोग अब?
देखिए, हमने तो पहले भी कहा, हमारी परंपरा है, हम परंपरा का निर्वहन करेंगे। हमारी बेटी है तो निश्चित रूप से उसको हम नैतिक समर्थन देते हैं। और जहाँ तक सवाल है जो बिहार में परिवर्तन होगा या नहीं होगा, तो परिवर्तन तो शाश्वत है, परिवर्तन तो होना ही है, आज हो कल हो, जो समय लगे। परिवर्तन की गति और समय वहाँ की परिस्थिति पर निर्धारित होती है और आप लोग जानते हैं कि क्या परिस्थिति है, इसलिए उस पर मुझको कुछ ज़्यादा नहीं कहना है। लेकिन मैं जानता हूँ जो यहाँ की स्थिति, यहाँ के लोग संतुष्ट नहीं हैं और जनता में आक्रोश है पिछले पाँच साल के कार्यों को लेकर। इसलिए मैं समझता हूँ जो कुछ न कुछ तो निश्चित रूप से बिहार का जो राजनीतिक परिदृश्य है उसमें बदलाव होगा।
पुष्पम प्रिया ने जो चुनाव का घोषणा किया है, वहां अपने उम्मीदवारी सीट से उन्होंने सीधा सीधा नीतीश कुमार और तेजस्वी को भी आह्वान किया कि आप आइए और हमसे मुकाबला कीजिए। ये चुनौती को किस रूप से देख रहे हैं?
ये चुनौती तो सही ही है ना। आप बैक डोर से सत्ता में प्रवेश करते हैं। हम भी एमएलसी रहे थे, क्या है, हम तो चुनाव लड़के गए थे एमएलसी का भी, और ये लोग तो विधानसभा या गवर्नर कोटा से जाते हैं, तो बैकडोर हुआ। मैं किसी व्यक्ति विशेष पर आरोप प्रत्यारोप नहीं लगा रहा हूँ और न ही पुष्पम प्रिया की सोच को गलत ठहरा रहा हूँ। लेकिन यदि आमना सामना भिड़ंत हो तब जनता को भी मजा आएगा और आप अपने आप को तोल भी सकिएगा कि कितना पानी में आप हैं, ये भी पता चल सकेगा। लेकिन ये तो कैंडिडेट की व्यक्तिगत आज़ादी है, उस पर हम क्या करेंगे।
नहीं तो क्या कहेंगे, इतना नीतीश कुमार ने आज तक चुनाव नहीं लड़ा और लगातार मुख्यमंत्री बने हैं, तो कुछ आप उन पर कहना चाह रहे हैं?
नीतीश कुमार जी की अपनी सोच है, वो चुनाव से भागते हैं और चुनाव से भागते हैं कहने का मतलब ये उनका तर्क होता है जो हम पूरे बिहार में अपने उम्मीदवार के लिए काम करते हैं। तो ये तो हर जो पार्टी के नेता हैं, चाहे पुष्पम प्रिया हो, नई पार्टी बनी है, उनको भी पूरे बिहार में घूमना होगा। लेकिन उसने फैसला किया जो एक नहीं दो जगह से, एक जन्मभूमि से और एक कर्मभूमि से। मिथिलांचल हमारा जन्मभूमि है, वहाँ से भी मैं चुनाव लड़ूंगी, और कर्मभूमि हमारा पटना है, वहाँ से भी मैं चुनाव लड़ूंगी। ये उसका फैसला हुआ।
एक सवाल यही बनता है तो क्या पुष्पम प्रिया ने जो चुनौती दी है कि जो भी उम्मीदवार हैं मुख्यमंत्री के वो उनके साथ खिलाफ उनके चुनाव मैदान में आए उतरे, तो आपको क्या लगता है कि नीतीश कुमार को ये चुनौती मंजूर करना चाहिए और तेजस्वी यादव को इस विषय पर?
नहीं, ये तो उनकी सोच है ना, जो मंजूर करते हैं तो लड़े, लड़के अपना दम खम दिखलावे, नहीं करते हैं तो उनके लिए ऑप्शन तो है ही। विधान परिषद से वो लड़ते रहे हैं, जाते रहे हैं विधान परिषद से, तो किसी को तो कोई मजबूर नहीं करेगा। हाँ ठीक है, हमने चुनौती दी, आपका काम है चुनौती स्वीकार करिए या नहीं करिए।
तो क्या लगता है, मतलब अगर दोनों आमने सामने होते तो आपको क्या लगता है कि क्या होगा?
भारी संघर्ष होगा, टक्कर होगा, मेरा तो यही मानना है। देखिए, युवा पीढ़ी जो है कंप्लीट नाराज है। आज भी हमारे पास में पांच जिला से लोग आए थे, सीतामढ़ी तक के लोग, और उन लोगों का कहीं सिलेक्शन हो गया और उसमें था तीन साल तक का, और उसको घट एडवर्टीजमेंट में कुछ है, विज्ञापन घटा के कुछ किया जा रहा है, और उन लोगों का नौकरी का सवाल है। वो लोग कहता है, लोगों का कहना था जो सरकार जानबूझकर हम लोगों को कंप्लीट कर चुके हैं तब नौकरी नहीं दे रही है, टाल मटोल कर रही, तो उनका आक्रोश तो वाजिब हुआ। और पेट पर में जब किसी को कोई लात मारता है तो वो आदमी बदला लेने के लिए निश्चित रूप से।
अच्छा, एक सवाल है कि अभी पुष्पम प्रिया दरभंगा आई थी, उसने ये बोला कि मिथिलांचल की धरती है ये, और मिथिलांचल की धरती पर जब सीता को रावण से नहीं डर लगा तो मैं कैसे डरूं? रावण उन्होंने किसको बोला, क्या लगता है आप, आप राजनीति में हैं, रावण किसको बोला?
ये सवाल आपका लोग स्वयं सोचें जे रावण किसको बोला। ये हम कहें जे रावण किसी व्यक्ति विशेष के बारे में उसने कहा तो ये मेरा कहना उचित नहीं होगा। और मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैं तो अभी भी जनता दल यू का सदस्य हूँ, पार्टी ने मुझको निकाला नहीं है। और नीतीश कुमार जी से मेरा समता पार्टी के समय से संबंध रहा और जब भी वो दरभंगा आए, मेरे यहाँ आते रहे, मेरे पिताजी के यहाँ जाते रहे। तो इस परिस्थिति कुछ ऐसी बनी, बिहार की स्थिति देखकर पुष्पम प्रिया कुछ ऐसी विचलित हुई जिसमें उसने ऐसा निर्णय ले लिया। और चूंकि बेटी सयानी है, पढ़ी लिखी है, इसलिए मैं उसको कुछ कह भी नहीं सकता हूँ जो भाई आपका निर्णय सही है गलत। उसका जो भी निर्णय है उस निर्णय में हम लोग जितना हो सकेगा सहयोग करूंगा।
आपने बोला कि जदयू में आप बने हुए हैं, लगातार जदयू में हैं, तो आप पूरे चुनाव में किसके लिए प्रचार करेंगे और मुख्यमंत्री के रूप में आप किसे देखना चाहेंगे, पुष्पम प्रिया को या नीतीश कुमार को?
देखिए, पार्टी हमसे कोई काम नहीं ले रही है। पिछले छः महीना से पार्टी ने मुझको कोई जिम्मेवारी नहीं दिया। जो पहले से जिम्मेवारी था वो भी शिथिल हो गया। तो पार्टी हमको कहती है किसी खास क्षेत्र में, तब हम विचार करेंगे, लेकिन हमको उम्मीद नहीं है जो पार्टी हमसे कोई काम लेना चाहती है। नहीं तो चुनाव का समय है और मैं भी एमएलसी का चुनाव लड़ने का मन बना रखा है। तो मैं तो जनता दल यू के जो उम्मीदवार हुए हैं, मुझको टिकट नहीं मिला, उसको दिया गया, चूंकि वो बीजेयू प्रत्याशी थे। और एक बात और आप लोगों को पता है, दरभंगा में नीतीश कुमार जी की पहली जीत हुई, मैं जीता था। पहली जीत मेरे कारण हुई थी। न उससे पहले विधानसभा में कोई जीता था, न लोकसभा में जीता था। मैं ही पहला व्यक्ति था जो विधान परिषद में जीता था। और हम पर मैं उनको विश्वास नहीं रहा, तो ये तो हमारा दुर्भाग्य है। उनको मैं किसी तरह से नहीं दोषी ठहरा सकता हूँ। और मैं जब आत्मविश्लेषण करता हूँ, मैं शिक्षक हूँ और आत्मविश्लेषण करता हूँ, तो मुझको लगता है जो मैंने तो आज तक कोई गलती नहीं की। नीतीश कुमार जी
नाराज क्यों हैं नीतीश कुमार?
जब नाराज तो वो जाने ना, हम कहाँ नाराज है। नाराज तो वो है, उन्होंने हमको टिकट नहीं दिया, उन्होंने हमको पार्टी के दायित्व से मुक्त कर दिया, तो नाराजगी तो उनकी है, हमारी कहाँ नाराजगी है। हम तो हाल तक जब वो दरभंगा आए तो मैं जाके पोलो फील्ड में उनसे मिला, उनको गुलदस्ता दिया, जो मैं प्रतिदिन करता था वो ड्यूटी मैंने निभाई।
अच्छा, मेरे सवाल का आपने जवाब नहीं दिया। मुख्यमंत्री के रूप में आप किसे देखना चाहते हैं, Pushpam Priya Chaudhary को या फिर नीतीश कुमार को?
नए लोगों को भी मौका मिलना चाहिए। एक बार पुष्पम प्रिया भी हो तो कोई हर्ज नहीं। आ नीतीश जी तो मेरे लिए ए, मेरे नेता हैं, उनके संबंध में मैं कुछ नहीं कर सकता।
एक आखिरी सवाल कि कब तक आप इंतजार करते रहिएगा कि हम जदयू में हैं, या फिर आप पार्टी से निकालने का इंतजार कर रहे हैं या पार्टी छोड़ने का मन बना रहे हैं?
देखिए, जैसे ही मैं कल बिहार विधान परिषद के दरभंगा स्नातक क्षेत्र से अपना नामांकन करूंगा तो स्वाभाविक रूप से पार्टी हमको निष्कासित करेगी। हम इस प्रतीक्षा में है जब हम इस्तीफा नहीं दें पार्टी हमको निष्कासित करे।
तो क्या माना जाए उसके बाद आप पुष्पम प्रिया के लिए चुनावी मैदान में कूदेंगे खुलकर चुनाव प्रचार?
उसके बाद तो मैं निर्दलीय रहूंगा, जो मुझे पसंद आएगा उसके लिए चुनाव में खुल के कूद, मेरी जो भी शक्ति रहेगी, जो उम्मीदवार मुझको पसंद पड़ेगा उसके लिए काम करूंगा। कोई बाध्यता नहीं रहेगी जब हम जदयू में हैं, जदयू के उम्मीदवारों के लिए काम करें।
तो ये थे डॉक्टर विनोद चौधरी जो पुष्पम प्रिया के पिता है। फिलहाल वो जदयू में हैं, इसलिए बहुत सारी बातें एक पर्दे के अंदर ही वो कहना चाह रहे हैं। लेकिन फिलहाल आने वाला वक्त क्या होता है, जनता किस पे मोहर लगाती है, पुष्पम प्रिया का क्या होता है या फिर नीतीश कुमार का क्या होता है, ये तो चुनाव के बाद ही पता चलेगा। दरभंगा से प्रहलाद कुमार, bihar tak.